मैं Dr. Laxmi Narayan, प्रवक्ता इतिहास, राजकीय मॉडल वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय ततारपुर इस्मुरा रेवाड़ी Haryana, आप सभी विद्यार्थियों के सफल व सुंदर भविष्य की कामना करता हूँ। आज का हमारा अध्याय है शासक, Kisaan और नगर, आरंभिक राज्य और अर्थव्यवस्थाएं। आज का हमारा उपविषय है, आज हम दो उपविषयों पर चर्चा करेंगे। एक उपविषय है सोलह Mahajanapada और उनके विशिष्ट अभिलक्षण। दूसरा उपविषय है Magadh साम्राज्य का उत्थान और विस्तार। छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में उत्तरी भारत में सोलह बड़े राज्य स्थापित थे, जिन्हें Mahajanpad कहा जाता था। जनपद से अभिप्राय एक ऐसे क्षेत्र से है जहां किसी कुल, कुल यानी कि वंश अथवा जनजाति के लोग आकर बस जाते हैं। बौद्ध तथा जैन साहित्यों में हमें सोलह महाजनपदों का वर्णन मिलता है। इन महाजनपदों का संक्षिप्त विवरण निम्नलिखित अनुसार है। देखते हैं हम, ये पूरी सूची सोलह महाजनपदों की दी हुई है प्यारे विद्यार्थियों, और इसमें ये बताया गया है कि कौन सा Mahajanpad आज के किस क्षेत्र में था। जैसे अंग, अंग की राजधानी चंपा और बिहार के मुंगेर और भागलपुर जिले में था। Magadh, Magadh की राजधानी राजगृह बिहार के पटना, गया तथा शाहबाद जिले में था। वज्जी जिसकी राजधानी वैशाली, बिहार में गंगा नदी के उत्तर में हाजीपुर और वैशाली क्षेत्र था। मल्ल, ये कुशीनारा पावा क्षेत्र उत्तर प्रदेश में के देवरिया, कुशीनगर, बस्ती, गोरखपुर ये इलाका पड़ता था, सिद्धार्थनगर आदि। काशी, वाराणसी इसकी राजधानी थी और आज का जो वाराणसी है वही इलाका इसमें था। कौशल, इसकी राजधानी श्रावस्ती, फैजाबाद, गोंडा और बहराइच इलाका था। वत्स, इसकी राजधानी कौशाम्बी, इलाहाबाद और मिर्जापुर इलाका। चेदी, इसकी राजधानी शक्तिमती, बुंदेलखंड का इलाका इसमें आता था। इस तरह से कुरु, इसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ, आज का जो दिल्ली का इलाका है Haryana में, ये आता था।
पांचाल अहिछत्र, इसकी राजधानी थी पश्चिमी उत्तर प्रदेश और यमुना नदी के पश्चिमी क्षेत्र पर। शूरसेन, इसकी राजधानी मथुरा, ये ब्रजमंडल क्षेत्र आज का मथुरा का इलाका। मत्स्य, इसकी राजधानी विराटनगर, ये राजस्थान का अलवर, भरतपुर और जयपुर इलाका इसमें था। अवंती, इसकी राजधानी उज्जैनी महिष्मती, आज का जो उज्जैन का क्षेत्र मध्य प्रदेश में, इस इलाके को मालवा क्षेत्र बोला जाता है। अश्मक, इसकी राजधानी पोतन या पाटली, नर्मदा तथा गोदावरी नदियों के बीच में था। गंधार, इसकी राजधानी तक्षशिला, आजकल ये अफगानिस्तान में पड़ता है। pakistan का पश्चिमी तथा अफगानिस्तान का पूर्वी क्षेत्र इसमें आता था। कंबोज, इसका राजपुर और हाटक इसकी राजधानी थी। pakistan का हजारा जिला इसमें आता है। एक बार मैप में समझते हैं इन 16 महाजनपदों का विस्तार, क्षेत्र कहाँ कहाँ थे ये 16 महाजनपद, इनकी स्थिति को समझने के लिए। देखो, हमने पिछले अध्याय में पढ़ा था कि उत्तर पश्चिम में दो ही महाजनपद थे, कंबोज और गंधार, ये इधर थे। इसके अलावा ये दिल्ली के इलाके में कुरु था, हिमालय की तराई में पांचाल, कौशल, वज्जी और मल्ल, ये हिमालय की तराई में पड़ते थे सारे। अंग, जिसको हम अंगराज कर्ण का राज क्षेत्र मानते हैं, महाभारत में हम पढ़ते हैं, देखते हैं, अंगराज यहाँ था। इसी के साथ लगता हुआ Magadh, आज का बिहार का इलाका, दक्षिणी बिहार का विशेषकर, पटना पाटलिपुत्र का इलाका, काशी, वत्स, चेदी, सूरसेन, ये दक्षिणी Haryana का इलाका आता था सूरसेन में। मत्स्य, ये राजस्थान का अलवर, जयपुर, भरतपुर इलाका। अवंती, ये गुजरात क्षेत्र से लगता हुआ था, और दक्षिण में अश्मक। ये प्यारे विद्यार्थियों 16 राज्य यानी कि 16 महाजनपद हम अपने प्राचीन काल में हम पाते हैं भारत में, यानी कि इन क्षेत्रों में 16 राजा अलग-अलग राज्य करते थे। प्यारे विद्यार्थियों, अब हम देखते हैं महाजनपदों के विशिष्ट अभिलक्षण।
Mahajanpad विशेष रूप से दो प्रकार के होते थे, पहला राजतंत्रात्मक, दूसरा गणतंत्रात्मक। राजतंत्रात्मक राज्य की विशेषताएं देखते हैं। इन महाजनपदों में अर्थात इन राज्यों में Raja का शासन होता था, जिसका पद पैतृक होता था, यानी कि Raja का पुत्र, बड़ा पुत्र विशेषकर Raja बनता था। Raja निरंकुश होता था, अर्थात किसी भी प्रकार की रोक टोक करने वाला उस पर नहीं होता था। Raja की असीम शक्तियां होती थी, उसके मुख से निकला प्रत्येक शब्द ही कानून होता था। किसी भी व्यक्ति में उसकी आज्ञाओं का उल्लंघन करने का साहस नहीं होता था। भव्य महलों में और शान शौकत से Raja रहता था। अपनी ताकत दिखाने के लिए Raja राजसूय यज्ञ, वाजपेयी यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ आदि करता था। Raja की सहायता के लिए अनेक मंत्री होते थे जो अपने कार्यों के लिए Raja के प्रति उत्तरदायी होते थे। Raja अपनी मर्जी के अनुसार उन्हें कभी भी पद से हटा सकता था, ऐसे ही किसी की भी नियुक्ति पद पर कर सकता था। मंत्रियों में पुरोहित का विशेष स्थान था। Raja निरंकुश होता था, फिर भी प्रजा को न्याय देना और सुखी रखना अपना प्रमुख कर्तव्य समझता था। अब गणतंत्रात्मक राज्य की विशेषताएं देखते हैं। इन महाजनपदों को गण अथवा संघ कहा जाता था। वज्जी और मल्ल उस समय के दो प्रमुख गणराज्य हमें मिलते हैं। इन गणराज्यों की विशेषताएं क्या थी, बारी बारी से देखते हैं। यहाँ Raja का पद पैतृक नहीं होता था, यानी कि Raja का पुत्र Raja नहीं बनेगा। इन राज्यों में कई लोगों के समूह का शासन होता था, यानी कि लोगों का समूह राज करता था। राज्य की वास्तविक शक्ति एक केंद्रीय समिति के पास होती थी, जहां निर्णय बहुमत से होते थे। इस केंद्रीय समिति को संथागार कहा जाता था, जो बहुमत से निर्णय लेती थी। गणराज्यों में Raja का चुनाव एक निश्चित समय के लिए प्रजा द्वारा किया जाता था, यानी कि आज की तरह ही प्रजा करती थी चुनाव, प्रजा ही उसको हटा सकती थी। Raja की शक्तियां कम थी क्योंकि इन शक्तियों पर जनता का अंकुश होता था।
Raja की सहायता के लिए उपराजा यानी कि डिप्टी सीएम भी होता था उस समय भी। सेनापति, भांडागारिक आदि मंत्री Raja की सहायता के लिए होते थे। ये धर्मशास्त्रों द्वारा बनाए गए नियमों के अनुसार शासन करते थे। राज्य में शांति और सुरक्षा बनाए रखना Raja का प्रमुख कार्य था। इन दोनों प्रकार के राज्यों में कुछ समानताएं भी थी। दोनों ही प्रकार के Raja ऋषि महर्षियों द्वारा रचित धर्म शास्त्रों के अनुसार राज करने का प्रयास करते थे। यानी कि ये दोनों ही Raja का पद पैतृक होता था, वो भी धर्म शास्त्रों का ध्यान रखता था। आय के स्रोत भी दोनों के एक ही प्रकार के होते थे। यानी कि Raja उपज का छठा भाग कर के रूप में लेता था। उपहार, अपरा अपराधियों से जुर्माना, व्यापार कर, युद्धों से आय भी Raja को होती थी। इन करों को बलि कर कहा जाता था और भाग दुह नामक एक कर्मचारी इन करों को इकट्ठा करता था। अब प्यारे विद्यार्थियों, अपना दूसरा उपविषय देखते हैं, Magadh साम्राज्य का उत्थान व विस्तार। Magadh साम्राज्य एक शक्तिशाली साम्राज्य बना और आज भी विश्व इतिहास में इसका स्थान है। इसकी क्या विशेषताएं थी? इसके उत्थान और विस्तार के अनेक कारण हैं। विस्तार का अर्थ है कि आज के जो भारत है और pakistan, अफगानिस्तान का इलाका इनके साम्राज्य में आ गया था। आगे हम मैप में इसको देखेंगे, परंतु कुछ कारण हम देखते हैं। पहला कारण शक्तिशाली शासक। शक्तिशाली शासक Magadh में हुए। कौन कौन से शासक थे प्रमुख रूप से? पहले जिसको हम प्राचीनतम शासक पढ़ते हैं, बिंबिसार, उसका पुत्र अजात शत्रु, शिशुनाग, महापद्म नंद और धनानंद जैसे शासकों का हम पढ़ते हैं, जो बहुत ही ताकतवर, शक्तिशाली और एक विशेष प्रतिभा के धनी ये शासक थे।
इन सभी शासकों ने Magadh के उत्थान और विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद के समय में सम्राट सिकंदर का आक्रमण भारत पर हुआ था, जिसकी ताकत के सामने सिकंदर के सैनिकों ने भी लड़ने से मना कर दिया था। 321 ईस्वी पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को हराकर Magadh पर अधिकार कर लिया और मौर्य साम्राज्य की नींव डाली। यानी कि 321 में मौर्य साम्राज्य की नींव चंद्रगुप्त मौर्य ने रखी। चंद्रगुप्त की इस विजय में विष्णुगुप्त, जिसको हम चाणक्य और कौटिल्य के नाम से भी इतिहास में पढ़ते हैं, उसने प्रमुख भूमिका निभाई थी। Magadh की भौगोलिक स्थिति भी Magadh के विस्तार के लिए एक कारण है। Magadh के उत्तर की ओर गंगा, दक्षिण की ओर विंध्याचल पर्वत, पूर्व की ओर सोन तथा पश्चिम की ओर चंपा नदियां बहती थी। यानी कि नदियों का क्षेत्र एक तरह से इन इस तरह की नदियों के इलाके में, पर्वत के इलाके में ये क्षेत्र था। ये चारों ओर से प्राकृतिक सीमाएं बन गई इसकी, कहीं पर्वत कहीं नदियां। इसकी राजधानी पहले राजगृह थी, जो पांच पर्वतों से घिरी हुई थी, इसलिए वो सुरक्षित इलाका था। बाद में पाटलिपुत्र राजधानी बनाई गई। यह गंगा, गंडक और सोन नदियों के संगम पर स्थित थी। इन नदियों ने पाटलिपुत्र को प्राकृतिक सुरक्षा प्रदान की और प्राकृतिक सुरक्षा होने के कारण आक्रांता जो थे वो सफल नहीं हो पाते थे। तीसरा कारण है लोहे के व कोयले के विशाल भंडार हमें Magadh क्षेत्र में मिलते हैं। कोयले और लोहे के विशाल भंडारों के कारण उत्तम किसन किस्म के लोहे को ढालने की पद्धति का विकास यहाँ हो गया और उत्तम किस्म के अस्त्र शस्त्र बनाने आसान हो गए। छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में उज्जैन में लोहे को ढालने का काम शुरू हो गया था। उज्जैन को अपने प्रभाव में लेने के लिए दोनों राज्यों में कठोर संघर्ष चलता रहा, क्योंकि दोनों को अच्छे प्रकार के हथियार बनाने की जानकारी थी। विशाल सेना, Magadh के पास एक विशाल सेना और कुशल सैनिक थे। नंद शासकों के पास ही दो लाख पैदल, साठ हजार घोड़े, छह हजार हाथियों की सेना थी। बड़ी मात्रा में Magadh के शासकों ने हाथियों का प्रयोग युद्धों में आरंभ कर दिया। इन हाथियों से यातायात सुगम हो गया और किलों को तोड़ना आसान हो गया।
अच्छी आर्थिक स्थिति। Magadh साम्राज्य आर्थिक रूप से बहुत समृद्ध था। नदियों के क्षेत्र की भूमि बड़ी उपजाऊ थी। सिंचाई के साधनों की कमी नहीं थी, भरपूर पैदावार होती थी। व्यापार और वाणिज्य बहुत विकसित था। उत्तम आर्थिक स्थिति के कारण विशाल सेना भर्ती करने में कोई दिक्कत नहीं होती थी। छठा कारण पढ़ते हैं प्यारे विद्यार्थी, उत्तम सामाजिक जीवन। Magadh के क्षेत्र आसपास का क्षेत्र हम इतिहास में देखते हैं योगियों का, तपस्वियों का, ऋषियों का इलाका रहा है। उनके मार्गदर्शन से लोगों में एकता और समरसता की भावना रही। महात्मा बुद्ध, महावीर जैन, जैन और चाणक्य जैसे लोगों के मार्गदर्शन यहाँ जनता को मिलता रहता था। प्यारे विद्यार्थियों, ये आरंभिक Magadh का इलाका है। बाद में मौर्य साम्राज्य में हम देखेंगे ये विस्तार इसका यहाँ से लेकर के और यहाँ तक हो गया था ऐसे, परंतु आरंभिक Magadh इतना ही बड़ा था। अब प्यारे विद्यार्थियों, अपने इस विषय से संबंधित अभ्यास के प्रश्न जो आपने अपनी नोटबुक में तैयार करने हैं, जो विषय हमने पढ़ा है, इन स्लाइड्स में ही आपको सारे प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे। इनको चला करके, इनको वहीं पर रोक करके आप इन प्रश्नों के उत्तर लिख सकते हैं। पहला प्रश्न है, गणतंत्रात्मक राज्यों की पांच विशेषताएं लिखें। दूसरा प्रश्न, राजतंत्रात्मक राज्य क्या होते हैं, कोई पांच विशेषताएं लिखें। तीसरा प्रश्न, उस समय के राज्यों की आय के दो साधन बताओ। चौथा प्रश्न, महाजनपदों के दो विशिष्ट अभिलक्षण लिखें। एक बड़ा प्रश्न भी आपने तैयार करना है, Magadh के उत्थान और विस्तार का वर्णन करें। ये सभी प्रश्नों के उत्तर इसी टॉपिक में हमने पढ़े हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।